दोस्तो मेरा नाम राशित जहीर है और आप देखे हैं मेरा न्यूस चैलेंज जिसका नाम है न्यूस नाइन टीवी शरत पवार ने कहा कि हिंडन बर्क की जो रिपोर्ट है संबभ है वो यहां के बिजनिसमेन को परिशान करने के लिए हूँ दूसरी बात उन्होंने कही कि सब जेपी सी की कोई जरुवत नहीं है इस एक अकेले बियान से गोधी मीडिया एक तो मचल गया है और कह रहा है कि राहुल गांदी के तीन महीनी की पूरी की पूरी मेहनत पर की हवा निकाल दी है यह गोधी मीडिया का कहना है इस पर हुआ यह है कि बंगाल की जो सांसद है महुआ मोहित्रा उन्होंने आकर के कहा कि एक ऐसा चैनल जो खरीदा हुआ है अडानी का खुद अरूसी का एक पत्रकार जब इंटर्व्यू करता उनी के दोस्स से उसने शरत बवार को अडानी का दोस्स बताया वो क्यूं बत इसका ट्वीट भी देख लीजे कि अडानी का खुद का चैनल इंटर्व्यू कर रहा है उसके दोस्त का और वो बताएगा हमें किसको कैसे टॉर्गेट करना है यह कैसा मीडिया है यह दुर्लब मोहित्रा ने ट्वीट करता हुए रिखा कि अडानी की कमपनी का चैनल अडा मैं राहुल गांदी को बीच में लाना चाहता हूं दर्शको राहुल गांदी कैसे शक्स का नाम है कि जिस जम्हें भारत जोड़ो यात्राई कर रहे थे महारास्त मोचे तो इनसे उद्दव ठागरे के बेटे भी आए उस यातर के अंदर आप जानते हैं सावरकर चाय एसे देता है और यही सावरकर बार-बार अंग्रेजे से माफी मांगता है लेकिन बेरहाल इस बात में नहीं जाता सावरकर को राहुल गांदी जैसे नेता ने जब उस समय जरुवत थी महारास्त अंदर चुप रहने की उस समय भी उस आदिमीने सावर करके बारे में वो ब पात्रकार हैं वो कह रहे हैं कि भार्दे इंदा पार्टी की से डबल डीजिट में भी नहीं आएंगी लेकिन उसके बावजूद भी फाइदार नुकसान की परवा करते हुए राहुल गांदी ने जो बात सच है लोगों के सामने बहुत वर्क बले वर्क के सामने वह बात कही डरे नहीं वो आदमी तो उस आदमी ने तो सावरगर को उस वक्त नहीं छोड़ा था वो बोलता गया नुकसान उसकी वोड बैंक का हो ना हो बात अलग है माराज से बहुत सारा वोड बैंक छिट सकता था लेकिन वो बोला जरूर लेकिन अब शरत पवार के बारे में मैं आ आरोप लगाते हैं लेकिन अब हुआ यू है कि अब इनके पक्ष किसी बात मूँ से निकल गई है तो अब बताईए जो एंडी टीवी का अडानी का खुद का चैनल है वो अगर बहला फुसला करके या किसी भी परकार से मैं यह नहीं कहता कि इतने पुराने नेताओं को बह करने वाले हैं ना और एलक्षिन से पहले रुकेंगे तो यह अडानी का मुद्धा अभी जो राज्येपाल थे यहां उत्तर परदेश की भी जाटनेताओं में से हैं मैं नाम भूल रहा हूं उनका मेगाल लेके तर कश्मीर के जो गवर्नर थे सक्तेपाल मलिक उन्हों का ब दो दो हाथ करने के लिए हम तयार हैं इस कॉंग्रेस को तो आप अभी बिल्कुल कुछ मानी नहीं रहे थे और कैई विपक्षी नेता भी कह रहे थे के कॉंग्रेस का विले हो जाना चाहिए आज उस आदमी ने एक यात्रा निकाल करके जेपीसी का मुद्धा उठाकर और को किसी परकार से लोगों के सामने नंगा करने की कोशित जैसे कर रहा है राहूल गांदी और बता रहे हैं कि उन्होंने इस तरह से घुटा ले किया है तो उसके बाद भारते जिंदा पार्टी को समझ नहीं आ रहा कि बोला क्या जाए विपक्षी नेता तो चुपचा इनक इश्कुमार कहे चुके हैं कि कॉंग्रेस का इंतिजार कर रहे तार मलिकार जुन खड़के ने फोन भी कर दिया है तो कहने का मतलब दर्शकों यह कर राहूल गांदी ने अपनी उस वाले पूरे पूरे प्रोग्राम को ऐसा चलाया है कि भारते जिंदा पार्टी की समझ मे नहीं आ रहा है लेकिन अब मैं आपको पत्रका और और बता देता हूं इसको अलागी गालियां पड़ रहे हैं नीचे काफी यह पार्ट चरा ले करके आया बोला राहूल गांदी बेचारे तीन महीने से मोधी अडानी मोधी अडानी कर रहे थे शरत पवार ने तीन महीने म मैं उनके हमुद्दे की हवा निकाल दी तू भी अडानी कर लेता भाई दो मिनट तू भी पूछ लेता कि अडानी ने बारा लाग करूल रुपया कैसे मार्किट से ओड़ गया तू भी पूछ लेता कि बाहर की शैल कंपनी आ करके यहां पैसे लगा रही थी लेकिन इसकी पूछ निकाल दिया जयता है इसको पूछ निकाल दिया जाता है फॉष नहीं सकता हीınız अरे भाई-स सरकार का में सरकार के सवाल करना लिकिन सब्स您तों प्रदान मंघिस सब्सक्राइब अगर सिलेंडर अशोग गैलोत ने कर दिया राजिस्तान में आप कप कर रहे हैं जिस तरह से राइट टू हैल्थ का वो कानून बना करके लागों कर बैठा है आप कप कर रहे हैं दर्शकों मैं आपको बता दू कि मल्लेक अरजुन खलगे ने जो फोन किया है समय नितीश कुम रही है और जिस तरह से समाजी गुठान के लिए तमाम के तमाम लोग कांग्रेस के साथ आए हैं नितीश कुमार आते हैं OBC से मल्लेक अरजुन खलगे आते हैं SC से मैं आपको बता दू का अगर यह मल्लेक अरजुन खलगे मुझे इनमें कभी-कभी काशिराम बहुत पर उस चरथ पवार की बात पर जिन को यही मीडिया दुनिया भर की बात करहा हैं मैं लगा देता हूं साथ-साथ में लेकिन यह जो पक्ष की बात आये यह तो उसको ऐसा दिखा रहे हैं कि जैसे कि अब ये जो हैं सोचल मीडिया पर जो बाते कर रहें इसकी चेकिंग होगी जो लोग बाते कर रहें अब हो सकता आने वाले समय में हम आपके सामने बाते जादा ना कर पाएं चैनल ही बंद कर दिये जाएं लेकिन बहराल आपको खबर कैसी लगी अपने डाय केमेंट्स बॉ लुब कर दोरा नगनेश फंद कर दो छबस्ताना ओटा भी बंद कर दोंताना रिवस्ता बाता 15 जोल कि तकर दोछ कर दोरे दोड़्स बाता हैं कि य Bंद घब तोरे on a यारे रिःवस्ताना चाहिरा वट भी एट उब वde उब हारें शोरें तोरें बहाइं थारें समयताना